Hello everyone, welcome to my YouTube channel Preet biology. आज की वीडियो में हम लोग कुछ MCQs देखेंगे जो कि Bryophyta, Pteridophyta और जिम्नोस्पर्म से रिलेटेड होंगे। इससे पहले और ये Part -2 है, एक पार्ट मैंने 1 भी बनाया है जहाँ पे कि सिर्फ बायो, Bryophyta के कुछ क्वेश्चंस आप वहाँ पे देख सकते हैं। ये एक सीरीज़ है जो कई पार्ट्स में चलेंगी जहाँ सिर्फ और सिर्फ आप MCQs देखेंगे और ये आपके एग्ज़ाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, BSc semester second semester exam के लिए। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। पहला क्वेश्चन है, the plant group that produces spores, embryo but lacks vascular tissues and seed is. वो प्लांट ग्रुप जो कि स्पोर प्रोड्यूस करता है, एम्ब्रियो प्रोड्यूस करता है, लेकिन जिसके पास वैस्कुलर टिश्यूज़ नहीं है, नहीं उसके पास सीड है, वो कौन सा प्लांट ग्रुप है? तो वो है Bryophyta. Pteridophyta के पास तो वैस्कुलर टिश्यूज़ भी होते हैं। क्वेश्चन है, Pteridophytes oblique fern differ from mosses oblique bryophyte in possessing. जो टेरिडोफाइट्स होते हैं वो मॉसेस से या Bryophyta से किस मामले में डिफर करते हैं? तो वो डिफर करते हैं वेल डेवलप्ड वैस्कुलर सिस्टम। जैसा कि आप सभी को पता है कि Bryophyta के पास वेल डेवलप्ड वैस्कुलर सिस्टम नहीं होता है, ठीक है। उसके बाद है next question, in pteridophytes oblique Dryopteris meiosis occurs at the time of. तो जो टेरिडोफाइट्स हैं, स्पेशली बात की जाए ड्रायोप्टेरिस की, जो कि एक एडवांस मेंबर है टेरिडोफाइट्स का, वहाँ पे क्या होती है, मियोसिस कब होती है? तो वहाँ पे मियोसिस कब होती है? Occurs at the time of spore formation. जब स्पोर का फॉर्मेशन होता है, यानी स्पोर मदर सेल से क्या बनती है, स्पोर बनती है, और यहीं पे क्या होता है, मियोसिस होता है। स्पोर्स ये जो होंगे क्या होंगे, हैप्लॉइड होंगे, और स्पोर मदर क्या होंगे, डिप्लॉइड नेचर के होंगे, ठीक। तो अब पढ़ते हैं अगले क्वेश्चंस की तरफ। Prothallial cells present in the male gametophyte of Pinus are. इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका होगा 2। In Cycas pollination is by. Cycas में पॉलिनेशन किसके द्वारा होता है? विंड के द्वारा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in mosses stomata occur at. Mosses में यानी ब्रायोफाइट की बात हो रही है, स्टोमेटा कहाँ पे पाया जाता है? उनके स्टेम में, लीव्स में, कैप्सूल में कि ऑल ऑफ the above? तो उसका क्या होगा, कैप्सूल होगा। Next question, in Dryopteris the antherozoids are. Dryopteris में एंथ्रोजॉइड्स क्या होते हैं? तो एंथ्रोजॉइड्स हो गया मल्टीफ्लैजिलेट और स्पाइरली क्वाइल्ड होते हैं, ठीक।
और ये ड्रायोप्टेरिस किसके मेंबर हैं? टेरिडोफाइट्स के एडवांस मेंबर्स हैं। Next question, plants having spores, xylem phloem but lacking seed are. Jin plants के पास स्पोर भी है, जाइलम भी है, फ्लोएम भी है, लेकिन सीड नहीं है, उनको क्या बोलेंगे? Pteridophyta बोलेंगे। Bryophyta में क्या नहीं होते हैं? Bryophyta में वेस्कुलर टिश्यूज़ नहीं होते हैं, जाइलम और फ्लोएम नहीं होते हैं। जिम्नोस्पर्म में क्या होते हैं? यहाँ पे क्या होती है? सीड होती है, पर आपको फ्रूट देखने को नहीं मिलेगा। एंजियोस्पर्म में तो आपको फ्रूट भी देखने को मिलता है। तो यहाँ पे क्या कह रहा है, जिसके पास स्पोर्स भी हैं, जाइलम भी है, फ्लोएम भी हैं, लेकिन सीड नहीं है, तो वो कौन से होते हैं? टेरिडोफाइट्स होते हैं। Next question, in Riccia bryophytes, यानी ब्रायोफाइट्स में रिक्शिया की बात की जाए तो स्पोरोफाइट इज क्या होंगे? तो इसमें क्या होंगे? Sporophyte is parasitic over gametophyte. जहाँ की Bryophyta में क्या होता है, मेन प्लांट बॉडी गैमेटोफिटिक होती है और स्पोरोफिटिक क्या होता है, उस पर कहीं ना कहीं डिपेंडेंट होता है। आपने देखा होगा कि जो कैप्सूल्स होते हैं, है ना, वो किससे निकले हुए होते हैं? गैमेटोफाइट से ही तो उसका स्पोरोफाइट क्या होता है, न्यूट्रिशन लेता है, ठीक। तो क्या होता है इसमें, sporophyte is parasitic over gametophyte. Next question, number of integuments present in the ovule of Pinus oblique Cycas is. Pinus और साइकस ये क्या है, जिम्नोस्पर्म की बात हो रही है, तो पाइनस और साइकस में इंटुगुमेंट्स की संख्या क्या होती है? इसका करेक्ट आंसर होगा वन, ठीक। क्या होती है? वन होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, prothallus gametophyte give rise to fern plant without fertilization, it is, वो क्या होता है? जो गैमेटोफाइट जो होता है, जो प्रोथैलस बनता है, वो क्या करेगा, एक स्पोरोफाइट बनाता है बिना फर्टिलाइजेशन के, तो उस कंडीशन को क्या बोलते हैं? ऑप्शंस क्या हैं? पहला एपोस्पोरी, दूसरा apogamy, third parthenocarpy and fourth parthenogenesis. तो इसका राइट जो ऑप्शन होगा वो कौन सा होगा? एपोगैमी, ठीक।
एपोगैमी इसका क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा। तो इसमें क्या होता है, जब गैमेटोफाइट स्पोरो गैमेटोफाइट से स्पोरोफाइट बने बिना फर्टिलाइजेशन के तो उसको बोलते हैं एपोगैमी बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन एक ऐसा ही मिलता जुलता आपको देखने को मिलेगा। इसमें क्या कह रहा है, formation of gametophyte directly from sporophyte. जब गैमेटोफाइट बने, है ना, स्पोरोफाइट से क्या बन रहा है, डायरेक्टली गैमेटोफाइट बन रहा है, तो उसको क्या बोलते हैं, एपोस्पोरी बोलते हैं। ठीक, तो आपको ये ऐसे याद हो पाएगा कि यहाँ पे बन कौन रहा है, गैमेटोफाइट, ठीक, लेकिन यहाँ एस लिखा हुआ है, उल्टा है जस्ट। तो इस तरीके से जैसे एपोगैमी अभी आपने पढ़ा, उसमें क्या था, फॉर्मेशन ऑफ क्या था, स्पोरोफाइट, है ना। जो एपोगैमी है तो उसमें क्या था, formation of sporophyte from gametophyte without fertilization, तो वहाँ जी था, स्पोरोफाइट का फॉर्मेशन था लेकिन एपोगैमी लगाओ। इसी तरह यहाँ फॉर्मेशन किसका हो रहा है, गैमेटोफाइट का हो रहा है, लेकिन यहाँ पे आपको क्या देखने को मिल रहा है, एस। तो ये एक ट्रिक है, अदरवाइज ये तो आपको याद करना ही पड़ेगा। ठीक, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, foliar gap in vascular cylinder of fern is. जो वैस्कुलर सिलेंडर जो फर्न में होते हैं उनमें जो फोलियर गैप होता है वो क्या होता है, वो होता है पैरेन्काइमेटस जोन होता है। ठीक है, क्या होता है, पैरेन्काइमेटस जोन होता है। Next question, rosin and turpentine are obtain from. जो रोजिन होता है, जो टर्पेंटाइन होता है, वो किससे मिलता है, तो मिलता है पाइनस से मिलता है, है ना। तो ये साइक ये खास बात है पाइनस की कि उसमें रेजिन, रोजिन, टर्पेंटाइन जैसी चीज़ें जो होती हैं हमें पाइनस से मिलती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, independent alternation of generation is present in. ठीक है, इंडिपेंडेंट यानी स्पोरोफाइट अपना और गैमेटोफाइट अपना, जो इस तरह का जो इंडिपेंडेंट अल्टरनेशन बन रहा है वो आपको कहाँ देखने को मिलेगा, Pteridophyta में देखने को मिलेगा। ठीक है, next question, kidney shaped kidney shaped soral covering of Dryopteris it. इस ड्रायोप्टेरिस में जो किडनी शेप्ड सोरल कवरिंग होती है उसको क्या बोलते हैं, रेमेंटम बोलते हैं, प्लेसेंटा बोलते हैं, या थर्ड ऑप्शन क्या है यहाँ पे लिखा नहीं है, इनड्यूसियम है या स्पोरोफिल है। तो इनड्यूसियम जो होता है इसका राइट ऑप्शन होगा। ठीक, next question, Sperm of both Funaria, Pteris और Dryopteris were release together near the archegonia of Pteris, Dryopteris. Only its, uh, only its sperm enter the archegonia as, इसका करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? D, Pteris, Dryopteris archegonia release chemical to attract its sperm. Next question, neck canal cell in Dryopteris oblique fern are, जो नेक कैनाल सेल होती है वो ड्रायोप्टेरिस में कितनी होती है? तो वो होती है वन विथ टू न्यूक्लियाई। ठीक है, कितनी होती है? One with two nuclei. Next question, in Pinus gymnosperm the haploid structure. पूछ रहा है कि पाइनस में और जिम्नोस्पर्म जो इसका मेंबर है, नहीं मतलब जिम्नोस्पर्म का पाइनस जो मेंबर है उसमें हैप्लॉयड स्ट्रक्चर जो होता है वो कौन-कौन से उसके जो है हैप्लॉयड स्ट्रक्चर हैं, और ऑप्शंस यहाँ दिए हुए हैं। तो इसमें जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा मेगा स्पोर बी है, मेगा स्पोर, पॉलन ग्रेन और एंडोस्पर्म, है ना, ये तीनों क्या हैं? हैप्लॉयड स्ट्रक्चर हैं। तो जिम्नोस्पर्म का जो एंडोस्पर्म होता है वो भी क्या होता है? हैप्लॉयड होता है, ठीक। और बाकी तो पॉलन ग्रेन और मेगा स्पोर आपको याद ही है, जबकि एंजियोस्पर्म में हैप्लॉयड नहीं होता है एंडोस्पर्म, ठीक है। लेकिन जिम्नोस्पर्म के केस में और यहाँ पाइनस को पूछ रहा है तो एंडोस्पर्म क्या होगा? हैप्लॉयड स्ट्रक्चर होगा, ठीक। उसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन है, in a fern sporangium the number of spore is, कितना होगा? 64 होगा, ठीक है। जो फर्न है, ठीक है, इन अ फर्न स्पोरेंजियम, तो उसमें कितने स्पोर्स होते हैं? टोटल 64 होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in Cycas the endosperm is, Cycas में एंडोस्पर्म क्या होता है? स्पोरोफिटिक होता है, गैमेटोफिटिक होता है, न्यू स्ट्रक्चर होता है या फॉर्म्ड आफ्टर फर्टिलाइजेशन। तो साइकस में जो एंडोस्पर्म जो होता है वो होता है गैमेटोफिटिक स्ट्रक्चर होता है। कैसा होता है? Gametophytic structure. Next question, protonema occurs in the life cycle of, protonema क्या, क्या होता है? ये किसकी लाइफ साइकिल में होता है? रिक्शिया के होता है, फ्यूनेरिया के, ड्रायोप्टेरिस के या स्पाइरोगाइरा। स्पाइरो क्या है? एल्गा है। रिक्शिया क्या है? Bryophyta है। ड्रायोप्टेरिस क्या है? Pteridophyta है। और फ्यूनेरिया और मॉसेस क्या है? ये भी Bryophyta है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? Bryophyta के एडवांस मेंबर में जो कि फ्यूनेरिया है या मॉस है उसमें आपको प्रोटोनीमा स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा।
Next question, on germination a mosses, a moss spore produces. Germinate करने पर जो मॉस का स्पोर होता है वो क्या प्रोड्यूस करता है? Protonema, leafy gametophyte, sporogonium, sporophyte. तो वो क्या करता है? ए, प्रोटोनीमा। ठीक। Next question, apophysis in the capsule of Funaria is. Apophysis क्या होता है? फ्यूने, जो कैप्सूल है फ्यूनेरिया के कैप्सूल में वो लोअर पार्ट होता है, अपर पार्ट होता है, मिडिल पार्ट होता है या फर्टाइल पार्ट होता है। तो वो कैसा होता है? लोअर पार्ट होता है। फ्यूनेरिया के केस में एपोफाइसिस क्या होता है? लोअर पार्ट होता है। Next question, the structure that ruptures for dehiscence in moss capsule is. वो स्ट्रक्चर कौन सा है, है ना, जो कि रप्चर हो जाता है मॉस कैप्सूल में, हम्म, जिसके बाद स्पोर्स निकलते हैं। तो the structure that ruptures for dehiscence in moss capsule is, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? एन्यूलस। ठीक है, annulus. Next question, next question क्या कह रहा है कि the gametophyte of Funaria is. Funaria का जो गैमेटोफाइट है वो क्या होता है? तो वो होता है monoecious and autoecious. Next question, moss peristome takes part in. जो मॉस का जो पेरिस्टोम होता है वो किस चीज़ में भाग लेता है? हम्म, वो स्पोर्ट्स डिस्पर्जल में लेगा, फोटोसिंथेसिस में लेगा, प्रोटेक्शन में लेगा या एब्जॉर्प्शन में लेगा। तो वो लेता है पार्टिसिपेशन उसका कहाँ पे रहता है? स्पोर डिस्पर्जल में मॉस पेरिस्टोम का। Next question, in fern fertilization does not involve. Fern में कहाँ फर्टिलाइजेशन नहीं होता है? फर्टिलाइजेशन में क्या नहीं होता है? Pollen tube, archegonia, flagellate antherozoid और वाटर। क्या इसमें नहीं होता है फर्टिलाइजेशन में? तो इसका होगा पॉलन ट्यूब। फर्टिलाइजेशन में फर्न में पॉलन ट्यूब जो होती है वो नहीं होती है। आर्चिगोनिया भी रहेगा, फ्लैजिलेट एंथ्रोजॉइड्स भी रहेगा और वाटर भी रहेगा। Next question, gymnosperms do not have. Gymnosperm के पास क्या नहीं है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो इसके पास क्या नहीं है? इसके पास वेसल्स नहीं है, इसके पास सिव ट्यूब्स नहीं है, इसके पास कंपेनियन सेल्स नहीं है। ये सब एनजियो एनजियो, जिम्नोस्पर्म है ना, एंजियोस्पर्म्स के पास होते हैं, लेकिन जिम्नोस्पर्म के पास ये सब नहीं होता है। Next question, Gymnosperm differ from angiosperm in. Gymnosperm किस मामले में एंजियोस्पर्म से डिफर करता है? तो सीड की बात करें अगर तो सीड तो दोनों ही हैं, ठीक है, स्टीलर सिस्टम भी दोनों के पास है, ठीक है। तो किस चीज़ में डिफर कर रहा है? नेकेड ओव्यूल्स। जिम्नोस्पर्म के पास क्या होते हैं? नेकेड ओव्यूल्स होते हैं। Next question, pollen grain of Cycas are shed at stage. Cycas का जो पॉलन ग्रेन है वो कितने सेल स्टेज पे शेड होता है? वन थ्री टू फोर। तो ये याद रखिएगा, थ्री सेल्ड स्टेज पे साइकस का पॉलन ग्रेन शेड होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें क्या कह रहा है कि मर्केंशिया या रिक्शिया की बात की जाए तो जो राइजॉइड्स होते हैं वो क्या होते हैं? अनब्रांच्ड होते हैं और यूनिसेलुलर होते हैं। Next question, which one has the largest gametophyte? किसका लार्जेस्ट गैमेटोफाइट होता है? साइकस का होता है, एंजियोस्पर्म का होता है, सिलेजिनेला या मॉस? तो साइकस का जो होता है गैमेटोफाइट वो क्या होता है? लार्जेस्ट होता है। Next question, in bryophyte Funaria the sperms are. तो फ्यूनेरिया में जो स्पर्म्स होते हैं वो बाईफ्लैजिलेट होते हैं और बेंट होते हैं। ब्रायोफाइट्स को बोला जाता है एम्फीबियंस, क्यों? क्योंकि उनको वाटर की रिक्वायरमेंट होती है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के लिए। Bryophytes are amphibians because they require a layer of water for carrying out sexual reproduction. Next question, Pteridophytes differ from bryophyte in possessing independent gametophyte and sporophyte. थोड़ी देर पहले भी एक ऐसा क्वेश्चन आया था, यहाँ पे अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन टेरिडोफाइट में क्या होता है? इंडिपेंडेंट होता है, यानी एक दूसरे पे वो निर्भर नहीं है, ठीक है। तो इस मामले में, जबकि ब्रायोफाइट में क्या था, स्पोरोफाइट गैमेटोफाइट पे डिपेंडेंट था। नेक्स्ट क्वेश्चन है फर्न राइजोम इज. जो फर्न राइजोम होता है वो क्या होता है? वो एक तरह का स्टेम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in Selaginella the megasporophyll is comparable to the structure in angiosperm. Selaginella में जो मेगास्पोरोफिल है, ठीक है, वो एंजियोस्पर्म के किसके स्ट्रक्चर की, मतलब उसकी तुलना की जा सकती है? कार्पेल की, ऑप्शन सी कार्पेल, ठीक।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, Pinus is a gymnosperm because it, Pinus क्या है? जिम्नोस्पर्म है। क्यों? क्योंकि इसके पास ओवरी नहीं है और ये क्या है? एक्सपोज्ड इसके ओव्यूल्स होते हैं। ठीक है, इसीलिए क्या है, क्योंकि ये जिम्नोस्पर्म की खास बात है कि इनके पास क्या होते हैं? ओवरी नहीं होती है और इनके ओव्यूल्स क्या होते हैं? एक्सपोज्ड होते हैं। नहीं तो वैस्कुलर बंडल तो एंजियोस्पर्म में भी होते हैं, पॉलन ग्रेन भी एंजियो में भी होते हैं, है ना, ये सारी चीज़ें हैं। Next question, spermatozoid of Cycas is, Cycas का जो स्पर्मेटोजॉइड होता है वो कैसा होता है? मल्टीफ्लैजिलेट होता है। Next question, angiosperm differ from gymnosperm having, तो जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म की अगर बात की जाए तो कहाँ पे फ़र्क होता है? तो एंजियोस्पर्म के पास वेसल्स होते हैं जबकि जिम्नो के पास वेसल्स नहीं होता है, यही सबसे बड़ा फ़र्क है। Next question, largest spermatozoids are those of, सबसे बड़ा जो स्पर्मेटोजॉइड्स होता है वो किसका होता है? साइकस का होता है। Next question, which is a walking fern which produces new plants when its leaf tip touch soil. तो वॉकिंग कौन, इसमें क्या कह रहा है कि किस, क्या इसमें वॉकिंग फर्न है जो कि न्यू प्लांट को क्या कर रहा है, प्रोड्यूस कर रहा है, when its leaf teach, leaf tip जो होती है वो सॉइल को टच करती है। तो वॉकिंग फर्न किसको बोलते हैं? एडिएंटम को बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, external fertilization is not required, external water, external water is not required for fertilization in, किसके फर्टिलाइजेशन में एक्सटर्नल वाटर की ज़रूरत नहीं पड़ती है? तो वो है जिम्नोस्पर्म। ठीक है, ब्रायो में भी पड़ती है, Bryophyta एरिक्शिया और मॉस स्लेजिनेला फर्न जो है ये क्या है, Pteridophyta, इनको भी वाटर की रिक्वायरमेंट पड़ती है, यूलोथ्रिक्स एल्गा को भी पड़ती है, लेकिन जिम्नोस्पर्म को, ठीक है, एंजियोस्पर्म को, इनको वाटर की ज़रूरत नहीं होती है फर्टिलाइजेशन के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है पाइनस प्रोड्यूसेस, पाइनस क्या प्रोड्यूस करता है? क्या प्रोड्यूस करता है? सीड नहीं प्रोड्यूस करता है, फ्लावर नहीं प्रोड्यूस करता है, या उसके पास क्या है, वैस्कुलर टिश्यूज़ नहीं है, या नेकेड सीड इन कोन्स है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या होगा कि पाइनस क्या करता है, नेकेड सीड इन कोर्स कोन्स होते हैं इनके पास।
Next question, coralloid root of Cycas possess a symbiotic alga. जो साइकस का जो कोलोरॉइड रूट होता है वहाँ पे एल्गी का क्या होता है, एसोसिएशन होता है, सिम्बायोटिक एसोसिएशन होता है। तो वो कौन है, एनाबीना, इसका क्या है, करेक्ट आंसर है। ठीक, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, sterile uniseriate and multiciliate hair present in receptacle of moss is. इसका करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, इसका करेक्ट ऑप्शन होगा बी, पैराफाइसिस। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि heterospory and ligulate leaves occur in, जो हेट्रोस्पोरी जो होता है और लेगुलेट लीव्स होता है वो आपको कहाँ देखने को मिलेगा, सिलेजिनेला में देखने को मिलेगा। सिलेजिनेला दो तरह के स्पोर्स को बनाता है, ठीक है। और उसके बाद है next question, plant having seed but lacking flower fruit belongs to. जो प्लांट्स के पास क्या है, सीड है लेकिन फ्लावर भी नहीं है, फ्रूट भी नहीं है, तो वो कौन होते हैं, जिम्नो होते हैं। मॉस के पास तो सीड है ही नहीं, Pteridophyta के पास सीड है ही नहीं, फर्न के पास सीड है ही नहीं, लेकिन जिम्नो के पास सीड तो है लेकिन फ्लावर फ्रूट्स नहीं है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, Cycas is living fossil as it has restricted occurrence in certain area, है ना। साइकस को लिविंग फॉसिल इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये कुछ ही एरिया पे क्या है, रिस्ट्रिक्टेड हैं, पाए जाते हैं। तो male gameto of Cycas are, जो साइकस का जो मेल गैमेटोफाइट है वो क्या होगा, कैसा होगा, तो वो होगा large top like spirally twisted with cilia. तो उसका ऐसे लट्टू की तरह जो होता है आप देखेंगे, है ना, इसके जो मेल गैमेट्स होते हैं यहाँ पे इस तरह करके होंगे और यहाँ पे बहुत सारे सीलिया होंगे, लार्ज होगा, ठीक। उसके बाद है leaf gameto, leafy gametophyte occur in, किस में होता है लीफी गैमेटोफाइट, तो Bryophyta में होता है, ठीक। Next question, moss protonema resembles in structure. जो मॉस प्रोटोनीमा होता है, है ना, उसका स्ट्रक्चर किससे मिलता है, मल्टी सेलुलर ग्रीन एल्गा से मिलता है, ठीक। उसके बाद है next question, rhizoids of Funaria are. जो फ्यूनेरिया के जो राइजॉइड्स होते हैं वो कैसे होते हैं, वो होते हैं colourless multicellular with oblique septa. Okay, next question, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, इसमें बोल रहा है कि स्पोरोफाइट जो फ्यूनेरिया का होता है वो कॉलोन, कॉलुमेला होता है, ठीक है, मतलब फ्यूनेरिया के स्पोरोफाइट में क्या होता है, कॉलुमेला होता है, और ये जो कॉलुमेला होता है ये स्टराइल होता है और मिडिल में होता है। Next question, bryophytes grow in moist and shady habitats because, जो ब्रायोफाइट्स होते हैं वो मॉइस्ट और शेडी हैबिटेट में पाए जाते हैं, है ना, ग्रो करते हैं। क्यों? क्योंकि उनको क्या चाहिए होता है, वाटर चाहिए होता है फर्टिलाइजेशन के लिए, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन उसके बाद क्या है, mature archegonium of fern, mature archegonium of fern attracts antherozoid chemotactically by means of, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, मैलिक एसिड। तो जो फर्न का जो मैच्योर आर्चिगोनिया है वो अट्रैक्ट करता है किसको, एंथ्रोजॉइड्स को करता है, किसके मदद से करता है, मैलिक एसिड के मदद से करता है। Next, in fern gametophyte is nutritionally, जो फर्न गैमेटोफाइट होता है वो न्यूट्रली क्या होता है, न्यूट्रिशनली, न्यूट्रिशनली होता है, फोटो ऑटोट्रॉफ होता है, फोटो ऑटोट्रॉफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फर्न गैमेटोफाइट इज, ये क्या होता है, मल्टी सेलुलर होंगे और क्वाड्रेट प्रोथैलस होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो विंग्ड पॉलन ग्रेन होता है वो मिलता है किसमें मिलेगा, वो वो मिलेगा पाइनस में। इसको तो आपको रट ही लेना है, किसमें मिलेगा, पाइनस में मिलेगा। Next question, in Pinus Cycas gymnosperm the endosperm is, gymnosperm की बात करें चाहे पाइनस की बात करें चाहे साइकस की बात करें, इनका जो एंडोस्पर्म होता है वो क्या होता है, हैप्लॉइड होता है, ठीक। एक character present in coralloid root and absent in dicot root is, तो इसका ऑप्शन है एल्गल जोन, ठीक। कौन सा करेक्टर है जो कोलोरॉइड रूट में प्रेजेंट होता है लेकिन डाइकॉट रूट में नहीं होता है, है ना, तो वो है एल्गल जोन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, neck canal cell is absent in the archegonium of, तो जो नेक कैनाल सेल होती है वो किसके आर्चिगोनियम में एब्सेंट होती है, तो साइकस के। जो आर्चिगोनियम होता है, जैसे जैसे हम लोग Bryophyta से Pteridophyta की तरफ जाएंगे तो आर्चिगोनियम जो होता है वो डीजनरेट करने लगता है। आर्चिगोनियम नहीं, जो नेक मतलब उनके जो स्ट्रक्चर है, आर्चिगोनियम में क्या होगा, नेक कैनाल सेल होगी, एग होगा, वेंट्रल कैनाल सेल होगी। तो जो नेक कैनाल सेल होती है वो साइकस में क्या होती है, एब्सेंट होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, female cone of Pinus develops seed in. जो फीमेल कोन होता है पाइनस का वो सीड डेवलप करता है कितने दिन में? थ्री इयर्स में। ठीक, next question, coralloid root help in help Cycas in. Coralloid root root जो होता है वो साइकस का किस चीज़ में मदद करता है? तो वो करता है fixation and absorption of nitrogen. Okay, next question है, which one is common between Pinus, Pinus क्या है? जिम्नोस्पर्म का, टेरी और ड्राइप्टेरिस किसका है? Pteridophyta का। तो इन दोनों में कॉमन क्या होता है? इन दोनों में ये कॉमन है कि इन दोनों के पास क्या है? फ्रूट नहीं होते हैं। ठीक है, इन दोनों के पास क्या होते हैं? फ्रूट नहीं होते हैं। Next question, plant body of pteridophyta phytes is. तो टेरिडोफाइट की प्लांट बॉडी कैसी है? स्पोरोफाइट होती है, जबकि ब्रायोफाइट की क्या होती है? गैमेटोफिटिक होती है। Next question, in Funaria bryophyte in, जो फ्यूनेरिया होता है, ठीक है, ब्रायोफाइट में उसमें क्या होता है? स्पोरोफाइट जो होता है वो डिपेंडेंट होता है किसमें? गैमेटोफाइट में होता है। Young sporophyte of fern draws nutrition from prothallus through. Young जो स्पोरोफाइट होता है फर्न का, है ना, वो न्यूट्रिशन प्रोथैलस से किसके थ्रू लेता है? तो वो लेता है फूट के थ्रू लेता है। ठीक, उसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन तो एल्गी किस में दिख रहे हैं, अब आते हैं इस क्वेश्चन पे। Pteridophytes differ from bryophytes and thallophyte in having. जो टेरिडोफाइट्स होते हैं वो ब्रायोफाइट से डिफर करते हैं, ठीक है, और थैलोफाइट से किस मामले में? उनके पास क्या होता है? उनके पास होता है वैस्कुलर टिश्यू टेरिडोफाइट्स के पास में। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Pinus differ from mango in having. जो पाइनस होता है वो डिफर करता है मैंगो से किस मामले में? उसमें क्या होता है? पाइनस में ovules are not enclosed in ovary. Next question, male gametes are multiflagellate in. किसमें जो मेल गैमेट्स होते हैं वो मल्टीफ्लैजिलेट होते हैं? तो फर्न में जो होते हैं क्या होते हैं? मल्टीफ्लैजिलेट होते हैं। In Selaginella stem trabeculae represent modified. Selaginella के स्टेम में आपको ट्रेबिकुलई देखने को मिलेगा और ये जो ट्रेबिकुलई हैं ये किसका मॉडिफाइड है रूप है? तो ये है एंडोडर्मल सेल्स के। किसके हैं? एंडोडर्मल सेल्स के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, number of prothallial cells in male gametophyte of Selaginella is. Selaginella के मेल गैमेट में कितने संख्या में प्रोथैलियल सेल होते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? वन।
Next question, which one is the most advanced from evolutionary view point. इसमें से कौन सा सबसे ज़्यादा, अगर इवोल्यूशनरी में देखें तो सबसे ज़्यादा कौन होगा इन चारों में? सिलेजिनेला, फ्यूनेरिया, क्लेमाइडोमोनास, पाइनस में तो कौन होगा? पाइनस होगा। ठीक, सबसे पहले क्या आएंगे? क्लेमाइडोमोनास आएंगे, उसके बाद क्या आएगा? फ्यूनेरिया आएगा, फिर सिलेजिनेला है, उसके बाद पाइनस है। तो सबसे ज़्यादा कौन हुए? Pinus. Next, secondary wood of Pinus contain, जो सेकेंडरी वुड होता है पाइनस का उसके पास क्या होता है? रेजिन सेल होती हैं। ठीक, अब इसमें क्या पूछ रहा है नेक्स्ट क्वेश्चन में कि जो आर्चिगोनिएट होते हैं, ठीक है, वो किसके किसके पास होंगे? वो ब्रायो के पास भी होंगे, ब्रायोफाइट, टेरिडोफाइट और जिम्नो, तीनों के पास आर्ची, ये तीनों ही जो है आर्चिगोनिएट के कैटेगरी में आते हैं, तीनों हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें क्या कह रहा है कि जो स्पोरेंजिया के जो ग्रुप हैं, है ना, जो कि डेवलप होते हैं प्लेसेंटा से और कवर्ड होते हैं इंड्यूसियम से, उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं सोरस बोलते हैं। Next question, unique feature of bryophyte is that, जो ब्रायोफाइट हैं उनका यूनिक फीचर क्या है कि उनका जो स्पोरोफाइट है वो क्या होता है? गैमेटोफाइट से अटैच होता है। ऐसा आपको न टेरिडोफाइट में देखने को मिलेगा और न ही आपको जिम्नो में, न ही एंजियोस्पर्म में देखने को मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है time interval between pollination and fertilization in Pinus. Pinus में पॉलिनेशन और फर्टिलाइजेशन के बीच का जो गैप है वो कितना है? एक साल का होता है। ठीक, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, कह रहा है number of cotyledons in Zea, Cycas and Pinus are respectively. इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? सी, वन टू मैनी, यानी जी जिया में, जिया में कितना है? वन है, साइकस में कॉटिलिडॉन, कॉटिलिडॉन टू है, तो पाइनस में कितने हैं? मैनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि meiosis occurs in Funaria. In meiosis कब होता है फ्यूनेरिया में? तो जब स्पोर मदर सेल होती हैं तब, जहाँ जिसके बाद क्या बनेंगे? स्पोर्स बनेंगे। Which is gametophytic in Pinus. Pinus में कौन सा गैमेटोफिटिक है? तो माइक्रो एंड मेगा स्पोर्स जो है वो क्या है? गैमेटोफिटिक हैं। ठीक, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि मेल जो कोन है पाइनस का वो किस चीज़ से बने रहते हैं? तो वो होते हैं माइक्रोस्पोरोफिल से बने हुए होते हैं। ठीक है, माइक्रोस्पोरोफिल जब बहुत सारे इकट्ठा हो जाते हैं तो क्या बनाते हैं? अल्टीमेटली मेल कोन बनाते हैं।
Next question, zygotic meiosis occur in, zygotic meiosis किस में होता है? तो एल्गी में होता है। The number of peristome teeth in Funaria capsule, Funaria के जो कैप्सूल में नंबर ऑफ पेरिस्टोम कितना होता है? तो वो होता है, वो होगा 32। ठीक है, कितना होगा? 32। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Juvenile state of moss is, जो जुवेनाइल स्टेट होता है मॉस में वो क्या होता है? वो होता है प्रोटोनीमा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पाइनस का जो पॉलन होता है वो क्या होता है? पाइनस का जो पॉलन होता है वो होगा विंग्ड। ठीक, next question, a archegonium of Riccia has, जो रिक्शिया का जो आर्चिगोनियम होता है उसमें 4 नेक कैनाल सेल होती है, एक वेंटर कैनाल सेल होती है और 1 ऊ स्फेयर या एग होता है। ठीक, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो फर्स्ट डिवीज़न होता है जाइगोट में, किसके जाइगोट में? सिलेजिनेला के, वो कैसा होता है? तो वो होगा transverse division. Next question, multicellular jacket jacket female sex organ of bryophyte is, तो जो फीमेल सेक्स ऑर्गन की अगर बात करें तो उसमें जो मल्टी सेलुलर जैकेट होते हैं वो कौन सा स्ट्रक्चर है? तो वो है archegonium. Gemma for vegetative reproduction occur in, तो जो गीमा होता है, गीमा पक, गीमा कप जो पाया जाता है वो किस में पाया जाता है? मर्केंशिया में पाया जाता है। तो इस वीडियो में बस इतना ही क्वेश्चंस, बहुत ही ज़्यादा लंबी वीडियो हो गई। आगे के क्वेश्चंस आप अगली वीडियो में MCQs देखिएगा। अपने दोस्तों के साथ इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। इस वीडियो को पूरा देखने का आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Bye bye.